जय हिंद दोस्तों, PRAYAG BODH चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज जो है तो परिसीमन आयोग ने जम्मू कश्मीर के लिए जो अपनी रिपोर्ट है वो तैयार करके सौंप दी है केंद्र सरकार को। तो ये परिसीमन आयोग क्या होता है, इसका क्या काम होता है, किस प्रकार इसका गठन होता है, उस सभी को आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र सरकार ने एक आयोग का गठन किया था, परिसीमन आयोग का, मार्च 2020 में। और इसके जो आयोग का अध्यक्ष बनाया गया था उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश रंजना प्रकाश देसाई को बनाया गया था और इन्होंने अपनी फाइनल रिपोर्ट आज जो है तो सौंपी है। तो उन्होंने जम्मू कश्मीर की जो विधानसभा सीट होगी वो कुछ कुल 90 सीटों के बारे में उन्होंने कहा है। पहले तिरासी सीट हुआ करती थी, अब ये 90 सीटें होंगी कुल। कश्मीर संभाग एक होगा जिसमें 43 सीटें होंगी, जम्मू संभाग एक होगा जिसमें 43 सीटें, 47 सीटें कश्मीर संभाग के लिए, जम्मू संभाग के लिए जो है तो 43 सीटें। अनुसूचित जाति के लिए 7 सीटें आरक्षित की गई हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए 9 सीटें आरक्षित की गई हैं। प्रत्येक लोकसभा में 18 विधानसभा क्षेत्र होंगे। अब हम लोग इस वीडियो में यह समझते हैं कि परिसीमन होता क्या है। परिसीमन का तात्पर्य होता है कोई भी जो राज्य है उसमें विधानसभा और लोकसभा के जो निर्वाचन क्षेत्र है उनके सीमाओं का निर्धारण किया जाता है। इसमें जो जनसंख्या बढ़ती घटती रहती है, तो जो जनसंख्या समय के साथ बढ़ जाती है उसमें लोकसभा या विधानसभा में सीटों में परिवर्तन किए बिना उनकी सीमाओं का निर्धारण किया जाता है। परिसीमन का उद्देश्य होता है कि जो समय के साथ जनसंख्या में बदलाव होता है तो नागरिकों को समान प्रतिनिधित्व मिल सके हर क्षेत्र से, इसलिए जो है तो इस का उद्देश्य, परिसीमन आयोग का उद्देश्य होता है कि उसका निर्वाचन क्षेत्र निर्धारित करना। साथ ही साथ इसका यह भी उद्देश्य होता है कि जो आरक्षित है सीटें हैं अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए, उनका भी निर्धारण करने का कार्य ही ये परिसीमन आयोग भी करता है। फिर परिसीमन आयोग जो होता है उसको बाउंड्री कमीशन या सीमा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। प्रत्येक जनगणना के बाद भारत की संसद के द्वारा जो है तो संविधान के अनुच्छेद 82 के तहत एक परिसीमन अधिनियम जो है तो लागू किया जाता है। यह ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद 82 के तहत। परिसीमन अधिनियम के लागू होने के बाद राष्ट्रपति के द्वारा परिसीमन आयोग की नियुक्ति की जाती है और यह संस्था निकाय निर्वाचन आयोग के साथ मिलकर कार्य करती है। यदि परिसीमन आयोग की संरचना की बात की जाए तो परिसीमन आयोग की अध्यक्षता उच्चतम न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश के द्वारा की जाती है। इसके अतिरिक्त इसमें आयोग में निम्नलिखित सदस्य भी होते हैं। कौन कौन होते हैं? मुख्य निर्वाचन आयुक्त या मुख्य निर्वाचन आयुक्त के द्वारा नामित कोई निर्वाचन आयुक्त होगा। इसके साथ साथ संबंधित राज्य से संबंधित जो निर्वाचन आयुक्त है वे होंगे। सहयोगी सदस्य होंगे जिसमें 10 सहयोगी सदस्य होंगे, जिनमें से 5 लोकसभा के सदस्य होंगे और 5 जो है तो राज्य की विधानसभा से संबंधित सदस्य होंगे।
इन सहयोगी सदस्यों का जो नामांकन होता है, जो नामित किए जाते हैं, लोकसभा स्पीकर और विधानसभा स्पीकर के द्वारा नामित किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त परिसीमन आयोग को यदि आवश्यकता पड़ती है तो निम्न अधिकारियों को भी बुला सकता है, जिसमें है महापंजीयक या जनगणना आयुक्त, रजिस्ट्रार जनरल या सेंसस कमिश्नर ऑफ़ इंडिया, भारत के महासर्वेक्षक जन, सर्वेयर जनरल ऑफ़ इंडिया, केंद्र या राज्य सरकार से संबंधित कोई अन्य अधिकारी, भौगोलिक सूचना प्रणाली का कोई विशेषज्ञ जो तो आवश्यकता पड़ने पर बुला सकता है परिसीमन आयोग, या कोई अन्य व्यक्ति जिसकी विशेषज्ञता या जानकारी से परिसीमन प्रक्रिया में सहायता प्राप्त हो सके। तो ये जो तो इन अधिकारियों की सहायता परिसीमन आयोग ज़रूरत पड़ने पर ले सकता है। परिसीमन आयोग का कार्य होता है निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करना, जिसमें विधानसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करना, साथ साथ संसदीय जो निर्वाचन क्षेत्र है उनके परिसीमन करना। और अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण कैसा होगा, इसका भी निर्धारण करना परिसीमन आयोग के कार्य के अंतर्गत आता है। अब हम लोग थोड़ा सा परिसीमन आयोग का जो इतिहास है उसको समझ लेते हैं। परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत गठन किया गया था, उन्नीस सौ बावन में पहली बार। दूसरे परिसीमन आयोग का गठन किया गया था परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के तहत वर्ष उन्नीस में। तीसरा जो परिसीमन आयोग का गठन किया गया था, परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में जो होता है इसका गठन किया गया था। और चौथा परिसीमन जो आयोग का गठन किया गया था, परिसीमन आयोग अधिनियम 2002 के तहत वर्ष 2002 में किया गया था। तो इस प्रकार ये चार परिसीमन आयोग इससे पहले जो बने थे उनका जानकारी है। धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। Thank you.